एक तो बोला कि तुम लोग निठल्ले और नालायक हो, तुम्हारे बस का कुछ नहीं है। उसने पोलाइट डिप्लोमेटिक लैंग्वेज में यही बात बोली है, यही बात बोली है उसने डिप्लोमेटिक लैंग्वेज में। टप है भुट्टो, जरदारी, बिलावल और ये सब लोग, they don't understand Afghanistan. Afghanistan को सिर्फ खान समझता है। सारी दुनिया की नंबर वन इंटेलिजेंस एजेंसी, उसको पता नहीं लगता ये लोग आ रहे हैं और फौज इनके साथ लड़ नहीं पाती। और ये कि हमें हवाई जहाज भी बॉर्डर पर रखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हवाई जहाज का भी एक रेंज होता है, डेढ़ हजार दो हजार किलोमीटर फ्लाई। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं मेजर गौरव आर्य और आप देख रहे हैं The Chanakya Dialogues. इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों। अच्छा दोस्तों, ये एक यही बात जो अभी मैं आपको बताना चाह रहा हूं, मैं इतने सालों से कह रहा हूं, लेकिन हर समय पाकिस्तानियों ने बोला भारत ने साजिश कर दी, भारत ने सा... उनको एक साजिश का पता नहीं यहाँ पे क्या कुछ हार्डवायर हो रखा है दिमाग में, और उनको हर चीज लगती है कि भारत ने करी है। वो खुद की नालायकी छुपाने का भी एक तरीका है। ये देखिए, ये खबर है जो आपके स्क्रीन पे चल रही है। जो चाइना का एम्बेसडर है आ, पाकिस्तान में, उसका नाम है एम्बेसडर नोंग रोंग। नोंग रोंग उसका नाम है एम्बेसडर का। ये एम्बेसडर ने, इसने बात करी पाकिस्तानियों से, एक मीटिंग हुई इनकी खास इस्लामाबाद में, मैं आपको बताता हूं। और ये जो मीटिंग हुई है इस्लामाबाद में, इन्होंने दो तीन चीजें बताई हैं इसमें। प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ के खास आदमी ने, मैं आगे आपको तफसील से बताऊंगा, वो मीटिंग करा साहब, ये चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर है, इसको हम आगे कैसे ले जा सकते हैं। नोंग रोंग ने पाकिस्तानियों को दो तीन बातें बोली। एक तो बोला कि तुम लोग निठल्ले और नालायक हो, तुम्हारे बस का कुछ नहीं है। उसने पोलाइट डिप्लोमेटिक लैंग्वेज में यही बात बोली है, यही बात बोली है उसने डिप्लोमेटिक लैंग्वेज में कि तुम लोग नालायक हो, तुम्हारे बस का कुछ नहीं है। दूसरी चीज, तुम लोग हमारी सिक्योरिटी गारंटी नहीं कर सकते। हम लोग यहां पे डेली मारे जा रहे हैं, चाइनीज के ऊपर अटैक हो रहे हैं, कभी आ, कहीं पे अटैक होता है, कहीं पे कहीं पे अटैक होता है, हम लोग तुम लोग हमारी सेफ्टी गारंटी नहीं कर पा रहे। तीसरी चीज, ओ भाई जो हमने प्रोजेक्ट अप्रूव करे थे उनका हुआ क्या? एसईजेड, स्पेशल इकोनॉमिक जोन बनाने की चाइना कब से बात कर रहा है। एक तो इमरान खान ने आते ही रोक दिया सब कुछ, ठीक है। और एक हिसाब से इमरान खान, मैं इस बात पे इमरान खान को सपोर्ट करूंगा। देखिए, पाकिस्तानी ये कहते हैं कि इनको, पाकिस्तानी को मैं आपको बताता हूं, उसका थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दूं दोस्तों, फिर मैं दूसरी खबर पे जाऊंगा।
पाकिस्तानियों को एक झूठ बेचा गया, जैसे पाकिस्तान खुद एक झूठ बेचा गया पाकिस्तानियों को, वो मुल्क पूरा का पूरा, उसी तरीके से चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर का एक झूठ बेचा गया। इसको एक दशक से ऊपर हो गया, आज तक इस पेड़ में फल नहीं लगे। लेकिन पाकिस्तानियों को बोला यार ये गेम चेंजर है, ये गेम चेंजर है, एक बार सीपैक आ गया फिर देखना इंडिया पीछे रह जाएगा, India E N D I A, India पीछे रह जाएगा। ओ भाई साहब, बाहर के लोग आएंगे पाकिस्तान की नागरिकता मांगने के लिए, शहरियत मांगने के लिए, सिटीजनशिप मांगने के लिए। जो पाकिस्तान के एम्बेसी है वहां पे गोरों की लंबी लंबी कतारें लगी होंगी कि जनाब प्लीज हम आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं, हमें पाकिस्तान में आने दें आप प्लीज। पाकिस्तान वो जमीन जहां की मिट्टी बड़ी जरखेज है, जहां पे बारह किस्म के मौसम है साहब, जिसका बॉर्डर जर्मनी और जापान से मिलता है वो पाकिस्तान, जहां पे दूध और शहद की नदियां बहती हैं वो पाकिस्तान। और ये सब इन्होंने ड्रामा करा, सीपैक हो गया फ्लॉप। और पाकिस्तानियों ने बोला इंडिया की साजिश है, इंडिया चाहता ही नहीं कि सीपैक हो। अरे इंडिया, इंडिया के चाहने ना चाहने से क्या फर्क पड़ता है, इंडिया नहीं चाहता, आप चाहते हो। ये जो नोंग रोंग है, ये जो इसका नाम ही ऐसा है कि नोंग रोंग मतलब ये गलत काम कर ही नहीं सकता, ही कैनॉट बी रॉन्ग। नोंग रोंग क्या कहता है चाइनीज एम्बेसडर? चाइनीज एम्बेसडर ये कहता है कि भैया तुम लोगों को हमने जो चीजें बोली वो तुमने करी नहीं, ठीक है, जो हमने टारगेट दिए वो तुमने टारगेट मीट नहीं करे, you have done nothing for China Pakistan economic corridor. और मैं बता रहा हूं एक और चीज, इन लोगों ने पैसे भी खा लिए, इन्होंने 25-26 अरब डॉलर गड़क लिए चाइना पाकिस्तान, इन्होंने चाइनीज को चूना लगा दिया पाकिस्तानी। ओ भाई साहब मैं ये जानना चाहता हूं आपके चरण कहां हैं प्रभु? चाइनीज को चूना लगाया जो दुनिया को चूना लगाते हैं, पाकिस्तानियों ने उसकी जेब काट ली, 24-25 अरब डॉलर लेके फुर हो गए। अच्छा, ये जो है चाइनीज एम्बेसडर कहता है unhelpful behaviour of the country's power regulator towards Chinese companies. ठीक है, जो पावर रेगुलेटर है जो बिजली बिजली का वितरण करते हैं, वो उनका अनहेल्पफुल बिहेवियर, वो कोऑपरेट नहीं कर रहे चाइनीज के साथ, पहली बात। दूसरी चीज है कि उसने बोला कि delay in payment to the independent power plants and rising exchange rate. तो इंडिपेंडेंट पावर प्लांट्स हैं जो चाइना ने लगाए हैं, वो बिजली सप्लाई करते हैं, उनको पेमेंट नहीं आती। यानी कि चीनी कह रहे हैं कि भाई हमने धंधा खोला है, हमें पैसा तो दो जो हमने तुम्हें सेल कराए। पाकिस्तानी कहता है इल्ले तुम आए, हमने हां बोला, तुमने वहां पे प्लांट लगाया, हमने हां बोला, तुमने बिजली बनाई, हमने हां बोला, तुमने लोगों के घर भेजी, हमने हां बोला, अब जब तुम पैसे मांग रहे हो हम ना बोल रहे हैं, हम इतनी बार हां बोल दिया, एक हाथ ना तो तुम भी कोऑपरेट करो यार। ये पाकिस्तानियों का लॉजिक है कि हर चीज में हां बोला, अब तुम पैसे भी मांग रहे हो, ये सब नहीं होगा। तो पाकिस्तानियों ने उनके पैसे नहीं दिए। अब ये चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर रुक रखा है। इमरान खान का यह कहना था कि ये स्कैम है, ये तो डाका है China Pakistan economic corridor. Imran Khan खुद कई बार इमरान खान कह चुका है कि ये चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर का मामला जो है बहुत बड़ा फ्रॉड है ये।
बहुत बड़ा फ्रॉड है और ये पाकिस्तान को ले डूबेगा इमरान। और इमरान खान जब साढ़े तीन पौने चार साल प्रधानमंत्री था, उसने एक्चुअली ताला लगा रखा था इस पे। लेकिन अब ये शहबाज शरीफ लोग आ गए, अब लंदन में एक और फ्लैट चाहिए होगा, तो इन्होंने फिर से चाबी लगाई है। चाइना इनसे बड़ा गुस्सा है। खास तौर से अगर आप देखें बलोचिस्तान में जो हक दो तहरीक है, वो वहां के लोगों की राइट्स के लिए, वहां के हुकूक जो लोगों के मारे जा रहे हैं खासतौर से चाइनीज की तरफ से, उसके खिलाफ हक दो तहरीक खड़ी हो गई है वहां पे। और वो कह रहे हैं कि साहब हमें ना ये ये जो शहद से मीठी और आसमान से ऊंची और ये सब जो तुम लोग झूठ बोलते हो इस चीज को लेके कि चाइना के साथ हमारी दोस्ती बड़ी अच्छी है, भाई ये लुटेरों का गिरोह, इनको दूर करो। तो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर खटाई में पड़ गया और ऑफिशियली चाइनीज एम्बेसडर ने बोला कि यार तुम लोग नालायक तो हो ही, तुम चोर तो हो ही, और तुम ऊपर से काम भी नहीं करना चाहते, आलसी भी हो। तो उन्होंने हर तरीके से लताड़ा है पाकिस्तानियों को अच्छी तरीके से। और जो पाकिस्तानी कहते हैं कि आ, ये इंडिया की साजिश है, तो भाई देख लो तुम्हारे दोस्त हैं जो नोंग रोंग जो है जिसका नाम, वो दोस्त तुम्हारा क्या कह रहा है तुम्हें। दोस्तों हाल ही में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, फवाद चौधरी उर्फ डब्बू जी, डब्बू जी की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई इस्लामाबाद में। उसने बोला कि यार ये लोग तो समझते ही नहीं है, ये लोग तो समझते ही नहीं हैं जो अभी करंट सेटअप है, भुट्टो जरदारी बिलावल और ये सब लोग, they don't understand Afghanistan. Afghanistan को सिर्फ खान समझता है और अफगान सिर्फ खान की इज्जत करता है और किसी की इज्जत नहीं करता। जो अफगानिस्तान में जो अफगान बैठा है या जो तालिबान की रजीम बैठी है, वो सिर्फ इमरान खान की इज्जत करती है। ये जो हमारी पूरी पॉलिसी है, हमने जो बनाई थी जिससे अमन और शांति थी पाकिस्तान में, तालिबान अटैक नहीं कर रहा था, ये खान की वजह से अटैक नहीं कर रहा था। ये चूरन बेचा है अपने जो इसके अनपढ़ टाइप के हैं ना, अठारह उन्नीस बीस तेईस साल के लौंडे लफाड़े जो हैं, जो इमरान खान को सपोर्ट करते हैं ट्विटर पे, ये उनके लिए ज्ञान बांट रहा है। ओ भाई साहब, पंद्रह अगस्त को तालिबान आया, ठीक है, पंद्रह अगस्त को तालिबान आया, सोलह अगस्त को उसने तहरीक तालिबान पाकिस्तान वालों को जेल से छोड़ दिया। इमरान खान की सरकार कब गिरी आप बताइए? अप्रैल में चला गया इमरान खान, अप्रैल में चला गया। अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, दिसंबर के बाद तो वैसे ही हमले शुरू हो गए थे पाकिस्तान में, जबरदस्त किस्म के हमले शुरू हो गए थे। तो ये सब झूठ कि हमारी पॉलिसी, इनकी मैं बता रहा हूं कोई पॉलिसी नहीं है। पाकिस्तान में किसी भी पॉलिटिकल पार्टी की कोई पॉलिसी नहीं है। बस मैं प्रधानमंत्री बन जाऊं, ये चीफ मिनिस्टर बन जाए, बस यही इनकी पॉलिसी है, कोई पॉलिसी नहीं है। इन्होंने सब झूठ बोल रखा और अफगान इनसे शदीद नफरत करते हैं। ये मैं आपको आज ऑन द रिकॉर्ड बता रहा हूं कि जो अफगान है, आप तालिबान को छोड़ देना, तहरीक तालिबान को छोड़ दें, वो तो आर्म्ड है, उनके पास तो हथियार हैं। जो नॉर्मल अफगान किसान है, जो दुकानदार है, ठीक है, जिसकी मिठाई की दुकान है, जिसकी खाने की दुकान है, जिसकी आ, कुछ कपड़े बेचने की दुकान है, जो रेड़ी लगाता है, वो पाकिस्तानियों को गाली देता है यार सड़क पे। वो पाकिस्तानियों को बहुत बुरा मानते हैं। और ये बात ये लोग रियलाइज नहीं कर रहे। हमारी अफगान पॉलिसी, तुम्हारी तो अफगान पॉलिसी घुस गई है और इतनी बुरी घुस गई है कि ये तुम्हें अंदर घुस घुस के मार रहे हैं। और जब इमरान खान था तब भी घुस के मारते थे। इतने समय शांति क्यों रही? इमरान खान का जो मैक्सिमम पीरियड था प्राइम मिनिस्टर, जिसकी ये गवाही दे रहे हैं कि साहब इमरान खान के समय बड़ी शांति थी, क्यों थी? क्योंकि वहां पे अमेरिकन थे, वहां पे तालिबान थे ही नहीं। अमेरिकन ने तालिबान के ऊपर दबाव डाल रखा था। अगर शहबाज शरीफ होता पावर पे उस वक्त और वहां पे फिर अमेरिकन होते काबुल में, तो फिर शांति होती। पाकिस्तान के ऊपर जो शांति हुई है, ज्यादातर जो शांति हुई है इसलिए क्योंकि अमेरिकन ने दबाव बना रखा था वहां पे। It was because of the Americans. इनको बड़ा मजा आया, अमेरिकन को हम ये कर देंगे, वो चले गए। फिर हमारे मुसलमान भाई, और मुसलमान भाइयों ने इनका कीमा बना दिया बुरी तरीके से, और मार मार के दुम्बा बना दिया इन लोगों का। ठीक है, अब इनकी ये नजरें चुराते चुराते भाग रहे हैं सब। ये खान की पॉलिसीज की, किसी की कोई कक पॉलिसी नहीं, इनको समझ ही नहीं है पॉलिसी की, अनपढ़ लोग हैं, ठीक है। अब दोस्तों ये देखिए, एक और कांड हो गया पाकिस्तान में जबरदस्त। तीन फौजी मारे गए, कुर्रम डिस्ट्रिक्ट है खैबर पख्तूनख्वा की, वहां पे अटैक हो गया। Three Pakistani army soldiers were martyred in the Arawali area of Khyber Pakhtunkhwa's Kurram district on Thursday during a gunfight with terrorists. यह मैं पाकिस्तानी न्यूज़पेपर कोट कर रहा हूं, I am quoting them, मैं उन्हीं का अखबार पढ़ के बता रहा हूं। और with terrorist, according to a press release from the military media wing, the statement issued by the Inter-Services Public Relations ISPR identified the martyrs as 42-year-old Subedar Shuja Muhammad from Khairpur, 32-year-old Naik Muhammad Ramzan from Khuzdar and 30-year-old Sipai Abdul Rahman from Sakkar. ठीक है जी, तो इसमें क्या है कि इसमें दो आतंकवादी शायद मारे गए और तीन फौजी मारे गए। दोस्तों पाकिस्तान में डेली के डेली अटैक हो रहे हैं, रोज के रोज वो लोग आ रहे हैं, ठोक रहे हैं, पिटाई कर रहे हैं इनकी, और अपनी मर्जी से मारते हैं लोग। ऐसा नहीं कि कोई प्लानिंग व्लानिंग करते हैं, ऐसा नहीं कि कोई प्लानिंग कर रहे हैं यार, अरे बाबा आज ना आज कोई प्लान करके चल, वो नहीं, वो कहते हैं यार आज आज शनिवार है यार, आज अच्छा दिन है, आज बुधवार है यार, आज ठोक कर आते हैं, आते हैं चार लगाते हैं, तीन मारते हैं, वापस चले जाते हैं। और पाकिस्तानी फौज जो दुनिया की नंबर वन फौज है, आपने सुना ही होगा हर पाकिस्तानी से, जो आईएसआई दुनिया की नंबर वन इंटेलिजेंस एजेंसी है, उसको पता नहीं लगता ये लोग आ रहे हैं, और फौज इनके साथ लड़ नहीं पाती। और ये टेररिस्ट इसमें से काफी तो अनपढ़ हैं, जिनको कुछ नहीं पता कहां से क्या है, बस उनको हथियार चलाना आता है। वो पाकिस्तानी फौज को दुम्बे की तरह दौड़ा दौड़ा के सूत रहे हैं, पीट रहे हैं, डेली के डेली खून बहा रहे हैं। उन्होंने बोल दिया है कि अब हमारी जंग जो है वो जिहाद है, ठीक है, और हम तुम्हें मुसलमान बनाएंगे। ये मैं नहीं कह रहा, आप सोच रहे हैं मैं कोई स्टेटमेंट दे रहा हूं ना, ये तहरीक तालिबान पाकिस्तान वाले लोग कहते हैं कि हम तुम्हें बनाएंगे मुसलमान, ठीक है, हम तुम्हें सिखाएंगे कि इस्लाम क्या है, अब रुक जाओ अभी हम आ रहे हैं, तालिबान आ रहा है अभी, तालिबान सिखाएगा। तो इनमें बड़ी दहशत है, बड़ा खौफ है पाकिस्तानी फौज। अब लोग ये भी बता रहे हैं, मेरा एक जान पहचान दोस्त तो नहीं है, खैर जान पहचान वाला है, he is a investigative reporter in Karachi.
वो कहता है कि कई ऐसी फॉरवर्ड पोस्ट हैं पाकिस्तानी आर्मी में जहां पे हमें नहीं आने देते, लेकिन उसका एक रिश्तेदार है, ठीक है, he himself is a Punjabi, he lives in Karachi, और ये बंदा कह रहा है कि ही ये चकवाल का ये बंदा ना जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, he there is a place called Chakwal in Pakistan, तो I think Chakwal का रहने वाला है। तो ये बता रहा है कि कई ऐसी पोस्ट हैं जहां पे छोटी छोटी पोस्ट हैं, वहां पे डर के मारे डर के मारे बंदे पोस्ट से बाहर नहीं जाते, क्योंकि तालिबान पकड़ लेंगे, गर्दन काट देंगे। अब नौकरी है, क्या करें, घर वालों को पालना है, बीवी बच्चों को पालना है, माँ बाप को दवाइयां देनी है, क्या करें, तो चुपचाप भैया नौकरी कर रहे हैं डर के मारे, और पोस्ट से बाहर निकलने को इनकी जान बिल्कुल सूख जाती है कि साहब हमें बाहर नहीं जाना, क्योंकि अपने मुल्क के अंदर ये लोग पोस्ट से बाहर नहीं जा रहे। इतना बुरा मामला वहां पे हो रखा है, रोज अटैक हो रहे हैं, रोज के रोज। इसके अलावा दोस्तों दो फौजी और इनके जख्मी हो गए। एक सुसाइड बॉम्बर ने एक सुसाइड अटैक कर दिया वजीरिस्तान में, दो फौजी जख्मी हो गए। आप देख लीजिए पिछले 24 घंटे में दो अटैक हुए हैं जिसमें कई फौजी जख्मी हो गए, तीन मारे गए। ये डेली का काम है। सुसाइड बॉम्ब उसने लगा के अपनी गाड़ी में उसने ठोक दी। ये it was a vehicle borne attack, ये देखिए मैं कोट कर रहा हूं आपको, it was a vehicle borne attack, the suicide bomber rammed the explosive laden vehicle into the wall of the check post in Mirali. Mirali जगह है वजीरिस्तान में, यहां पे उसने अपनी गाड़ी ठोक दी चेक पोस्ट के अंदर और काफी फौजी जख्मी हो गए, घायल हो गए, और ये एक सुसाइड अटैक था। तो ये लोग क्या कर रहे हैं, कह रहे हैं अच्छा तुम डरपोक अपनी पोस्ट से नहीं निकलोगे, हम तुम्हारी पोस्ट के अंदर घुस के मारेंगे। तो उसने गाड़ी ठोक दी। अब दीवार वीवार में लगी होगी गाड़ी तो कुछ लोगों को चोट लग गई, अगर वो अंदर आ जाता पोस्ट के और वहां पे बम फाड़ता तो फिर जाने जाती वहां पे। तो तहरीक तालिबान पाकिस्तान तो अपने लोगों को सुसाइड वेस्ट पहन के और आत्मघाती जो होते हैं लोग वो भेज रहा है पाकिस्तानी फौज के खिलाफ लड़ने के लिए, और रोज आ रहे हैं, रोज सुसाइड अटैक्स। ये शुरू हो गया सिलसिला पाकिस्तान में बड़ा तेज। और ये पॉलिटिकल पार्टीज पाकिस्तान की फिर तेरी गलती नहीं, तेरी गलती, तेरी, किसी की नजर ही नहीं है यहाँ पे। सबकी नजर है कि आईएमएफ से पैसा आएगा तो हम इतना चुरा लेंगे। वो इमरान खान कह रहा है अगर मेरे पास पैसा आएगा मैं एक और शादी कर लूंगा। लोगों के पास अपने इंटरेस्ट इनके फिक्स्ड हैं, इनको ज्यादा कुछ नहीं चाहिए पाकिस्तान से, बस ये मेरा पैसा, ये मैं एक और शादी कर लूं, ये मैं घड़ियां बेच दूं, बस this is all that Shehbaz Sharif is doing, Imran Khan is doing. ठीक है साहब, ये स्टोरी हो गई। एक और स्टोरी है बड़ी तगड़ी, मैं आपको बताता हूं, इस पर जरा थोड़ा सा तफसील से बात हो जाए यार, डिटेल में बात हो जाए। जो BRAHMOS Missile है, आपको पता ही है कि मॉस्कोवा रिवर और ब्रह्मपुत्र रिवर, ये एक एक रशियन और एक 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 इंडियन रिवर का बीच में इन्होंने नाम ब्रह्मोस वहां से आता है। और ये जो आ, मिसाइल है वो बड़ी तगड़ी मिसाइल है, BRAHMOS Missile. तो BRAHMOS Missile तो आ, आर्मी के पास भी, नेवी के पास भी, एयरफोर्स के पास भी। अब एयरफोर्स ने क्या करा, एयरफोर्स ने काम करा, आर्मी, नेवी और एयरफोर्स का एक जॉइंट ऑपरेशन, जिसमें काम एयरफोर्स ने करा, जो मेन मेन वर्क था, उसमें बाकी डीआरडीओ भी इन्वॉल्व था, उसमें कई लोग और भी इन्वॉल्व थे, लेकिन हाँ एचएएल भी, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स भी लिमिटेड भी इन्वॉल्व था। जो BRAHMOS Missile है इन्होंने डाली सुखोई पे। जो सुखोई फाइटर आपने सुना ही होगा, सुखोई, तो सुखोई फाइटर जो है, सुखोई फाइटर के उन्होंने डाला थर्टी एम के आई, और उसके ऊपर डाल के इन्होंने बे ऑफ बंगाल के ऊपर ये मिसाइल फायर करी है दोस्तों। ये जो बे ऑफ बंगाल के ऊपर इन्होंने मिसाइल फायर करी है, तो ये कहता है कि जो पहले मिसाइल का Range था वो तकरीबन तकरीबन 290 था। 290 के मिसाइल के Range को इन्होंने बढ़ाकर 400 प्लस कर दिया। आप समझ रहे हैं, यानी कि हवाई जहाज पे लगेगी वो मिसाइल। ये आप फोटोग्राफ भी देख रहे हैं अपने स्क्रीन पे, ये मिसाइल है। अब ये मिसाइल जो 290 तक ही जाती थी, इसका 100 सवा सौ किलोमीटर Range और एक्सटेंड कर दिया है। दोस्तों इसका मतलब क्या है और ये क्यों जरूरी है? जो डिस्टेंस होता है ना जिस पे मिसाइल जा सकती है, खासतौर से हम एयरफोर्स की अगर बात करें तो आप ये देखिए कि एयरफोर्स, आपको अभिनंदन के एयरक्राफ्ट की बात याद ही होगी आपको कि अभिनंदन का एयरक्राफ्ट इसीलिए मार गिराया था क्योंकि पाकिस्तान के अंदर घुस गया था वो अभिनंदन ने, जबकि उससे कहीं ज्यादा पाकिस्तानी हवाई जहाज थे वहां पे, उसने अपनी जान की फिक्र ना करते हुए घुस गया वो पाकिस्तान के अंदर। फिर उसके एयरक्राफ्ट में मिसाइल लगी, फिर वो कैप्चर हुआ, फिर डर के मारे जिसमें पसीना भी आ रहा था और टांगें भी कांप रही थी, वो पाकिस्तानियों को उसको छोड़ना पड़ा। फिर अभिनंदन को हम वापस ले आए, हीरो है हमारा। यही इन्होंने अब क्या करा है, ये जो सुखोई एयरक्राफ्ट है, राइट, वो इंडिया के पास है, रशियन एयरक्राफ्ट है, जबरदस्त सुखोई एयरक्राफ्ट जो है दोस्तों, उसके अंदर ये BRAHMOS Missile जो लगाई है, अब 400, सवा चार सौ, साढ़े चार सौ किलोमीटर के Range का क्या मतलब है? यानी कि अगर इंडिया को इस्लामाबाद में ब्रह्मोस मारनी है हवाई जहाज से, मैं एक हवाई जहाज की बात कर रहा हूं अभी, I am not talking about ship, I am not talking about land, I am talking about air aircraft से। जम्मू के एयरबेस से हमारा हवाई जहाज उड़ेगा, ठीक है, जम्मू में है वो, श्रीनगर की बात नहीं कर रहा मैं, जम्मू की बात कर रहा हूं, I am talking about Jammu. Jammu के एयरबेस से हमारा हवाई जहाज उड़ेगा और एक लेवल पे चला जाएगा, जम्मू के ऊपर ही उड़ रहा है वो फाइटर एयरक्राफ्ट सुखोई, वो कहीं पाकिस्तान की ओर नहीं गया, वो जम्मू के ऊपर, और जम्मू सिर्फ मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं आपको, वो जम्मू के ऊपर उड़ते ही जम्मू से ही मिसाइल फायर करेगा। उसको पाकिस्तान की जो हवाई सरहद है उसके अंदर जाने की जरूरत नहीं है, जो उसका बॉर्डर है उसके अंदर प्लेन ले जाने की जरूरत नहीं है, ये जम्मू के ऊपर ही बैठे बैठे वहीं से फायर करेगा, वहीं से इस्लामाबाद में टारगेट गायब।
इसलिए पाकिस्तान का गला सूखा हुआ है। मैं आपको आसान शब्दों में बताता हूं। अब जो आपके चाइना के अंदर टारगेट हैं या पाकिस्तान के अंदर टारगेट हैं, अगर वो 400, सवा चार सौ, साढ़े चार सौ किलोमीटर की जद में हैं, तो हमारे पायलट्स को चीन के अंदर जाने की जरूरत नहीं है और हमारे पायलट्स को आ, उसके अंदर जाने की जरूरत नहीं है पाकिस्तान के अंदर। भारत में रहते रहते ही वो उन मुल्कों में मिसाइल फायर कर सकते हैं हवाई जहाज से। पहली बात ये। इसका क्या मतलब है कि हमें हवाई जहाज भी बॉर्डर पर रखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हवाई जहाज का भी एक रेंज होता है, डेढ़ हजार दो हजार किलोमीटर फ्लाई कर सकता है। तो हो सकता है ये हवाई जहाज जो है ये कहीं और हो, ये ग्वालियर में हो, ये कहीं और पीछे हो, वो उड़ के जाएगा और जम्मू के ऊपर जाके फायर करेगा और जम्मू से ही वापस ले लेगा, पाकिस्तान जाने की जरूरत ही नहीं है। स्पीड इसकी है मैक थ्री लगभग, यानी कि ध्वनि की गति जो है स्पीड ऑफ साउंड से तीन गुना ज्यादा रफ्तार से चलता है ब्रह्मोस। और ये इतना कारगर है कि जहां पे निशाना लगा दिया ये वहीं पे जाएगा। एयरक्राफ्ट को वहां पे रहने की जरूरत नहीं, एयरक्राफ्ट ने फायर करा, एयरक्राफ्ट वापस, ये खुद अपना निशाना ढूंढते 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 टारगेट ढूंढते वहीं पे जाके एक्सप्लोड करेगा और दुश्मन की जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर है, लोग हैं, जिसके खिलाफ भी टारगेट है, उसको मार गिराएगा। तो ये बहुत जबरदस्त एक चीज है। इसको और एक्सटेंड करने की बात हो रही है 500 किलोमीटर से ज्यादा। अब वो जब होगा तब होगा। आज की तारीख में ये सक्सेसफुल हो गया है और एयरफोर्स को दिया जा रहा है ये। तो धीरे धीरे हमारे जो वेपन सिस्टम्स है ना, बहुत जबरदस्त, जिसको कह रहे हैं कि वो इंप्रूव हो रहे हैं, और ये बहुत जरूरी है आत्मनिर्भर भारत के तहत। तो मुझे लगता है this is a very big victory in the hands of the air force. Stand off distance आप देखिए ना, कहां से फायर कर रहा है बंदा, हमारा पायलट जो है वो कहां से एयरक्राफ्ट फायर कर रहा है, कह रहा है जम्मू के ऊपर से फायर करूंगा, जम्मू के ऊपर से। आप ये देख लीजिए कि चंडीगढ़ चंडी मंदिर का एरिया, वहां से मिसाइल फायर करेगा directly, you can hit Lahore. Chandigarh के ऊपर से एयरफोर्स का जहाज वहीं से मारेगा, वहीं से लाहौर गायब। पूरा लाहौर नहीं, मतलब it's it's for a building और फॉर अ स्ट्रक्चर की बात कर रहा हूं मैं, जो भी उनका आ, कोई बेस है वहां से। अब गुजरात में हमारा एयरफोर्स का बेस है, मैं आपको एक और उदाहरण दे रहा हूं। गुजरात में एयरफोर्स बेस है, हमारा हवाई जहाज गुजरात के ऊपर उड़ता हुआ, ठीक है, गुजरात भारत में, गुजरात के ऊपर उड़ता हुआ, वहां से ये BRAHMOS Missile एयरक्राफ्ट से फायर करी हुई, it can hit five corps Karachi, five corps headquarter है कराची के अंदर पाकिस्तानी आर्मी का, हिट फाइव कोर कराची हेडक्वार्टर्स। तो ये सारी की सारी हमारे एयरफोर्स के जद में आ रहे हैं, एयरफोर्स की इन मिसाइल्स के। और मुझे लगता है कि हमारे हमें साइंटिस्ट को और हमारे जो एयरफोर्स के पायलट्स हैं, उन्होंने बड़ी मेहनत करी है, उन सबको कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहिए। आ, ये बड़ी ज़बरदस्त अचीवमेंट है और इसको बढ़ा रहे हैं और इसका रेंज बढ़ा रहे हैं। हमारी आर्टिलरी गन्स में भी ये हो रहा है। आर्टिलरी गन्स नई नई ऐसी गन्स हैं जो हमारे पास आ रही हैं, हमारे पास रॉकेट्स ऐसे आ रहे हैं कि जिससे फिर वो, जैसे कि एक ज़माने में कहते थे बीस तीस किलोमीटर बहुत होता था, है ना, बोफोर्स एक टाइम पे आपने सुना या कारगिल की लड़ाई में बड़ा ज़बरदस्त काम करा है बोफोर्स। अब तो ऐसे ऐसे वेपन्स आ गए हैं कि आर्टिलरी गन्स Artillery rockets which are part of the regiment of artillery, they are able to shoot above 80 kilometers, above 100 kilometers. Accurate, accurate, जबरदस्त, not not the dumb type of Scuds जो होते हैं ना, स्कड मिसाइल टाइप के डम वाला मामला नहीं है, स्मार्ट वेपन्स। तो ये लेटेस्ट और इंडिया में बन रही हैं, ये सबसे बड़ी बात है। They are being manufactured in India, made in India by an Indian. एक हिंदुस्तानी का बनाया हुआ एक हिंदुस्तानी हथियार जो दुनिया में तहलका मचा रहा है, और यही हमें चाहिए था दोस्तों। दोस्तों आपको पता है जो बाइडन का कमेंट आया था कि अगर चाइना ताइवान के ऊपर अटैक करता है तो आ, हम you know we will we will support Taiwan और इसमें हम कूद पड़ेंगे। तो यार ये ये चीज़ है। अब अमेरिका ने जो कहा था अमेरिका उसको पूरा कर रहा है। और दो तीन चीज़ें हैं जिसमें मैं आपको बताना चाहता हूं जिसमें अमेरिका ने बहुत काम करा है। एक तो वो कह रहा है कि जो एंटी टैंक सिस्टम है, हम एंटी टैंक सिस्टम्स देंगे। और ये एंटी टैंक सिस्टम्स क्या है मैं आपको बता दूं। ये देखिए मेरे नोट्स में है ये एंटी टैंक सिस्टम। बेसिकली क्या है कि दिस इज ये वॉल्केनो सिस्टम है। ये एंटी टैंक और एंटी पर्सनल जो माइन होती है ना, राइट, क्योंकि जब हमने माइनिंग सीखी थी फौज में, अब हमने तो बहुत पहले सीखी थी, तो हम तो हाथ से जाके उसको लगाते थे, हमने लगाई भी हैं, तो एक्सरसाइज होती थी, हम हाथ से जाके ना माइंस लगाते थे हाथ से। ये जो वॉल्केनो सिस्टम है अमेरिका का, तो यार ये जो वॉल्केनो सिस्टम है दोस्तों, ये एक ऐसा सिस्टम है जिसकी कॉस्ट है, इसमें क्या क्या बताता है कॉस्ट, इसकी कॉस्ट है 180 मिलियन, 180 मिलियन डॉलर, कोई ज्यादा नहीं है। It is capable of scattering anti tank and anti personnel mine from either ground vehicle और हेलीकॉप्टर। You know basically क्या है कि एक गाड़ी है इसके, ये अपने आप गाड़ती चली जाती है, आप कंप्यूटर में फीड कर दीजिए, या फिर हेलीकॉप्टर से ये सक्षम है सिस्टम कि आप ऊपर से छोड़ते रहिए और माइंस अपनी जगह पकड़ती रहेंगे। ये सिस्टम वॉल्केनो का है, ये अमेरिका इसको ताइवान को दे रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि ना 15 20 25 हमें भी वॉल्केनो खरीद लेने चाहिए अमेरिका से, कि जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है जहां पे चाइनीज हैं, आप वहां पे आइए और पूरा उसको हेविली माइन कर दीजिए, पूरे लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल को, जिसको हम समझते हैं परसेप्शनल है ना, वो समझते हैं अलग, हम समझते हैं जो हम समझते हैं, वहां पे पूरा का पूरा एक दो तीन लेयर माइंस की बिछा दीजिए, फिर देखते हैं इनके टैंक कैसे आते हैं और उनके बंदे कैसे आते हैं। जस्ट माइन इट, ये करना जरूरी है। मुझे लगता है वॉल्केनो सिस्टम जो है ताइवान के लिए बड़ा कारगर होगा। अमेरिका उनको ये देने का अमेरिका ने फैसला कर दिया। अब अगर चाइनीज आते हैं तो ये मारे जाएंगे। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे खत्म होता है। इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। आपके सब्सक्राइब करने के बाद 5.5 लाख सब्सक्राइबर हमारे हो चुके हैं और देखिए 1 मिलियन का इरादा है, देखिए कब होता है। अगर आपका आशीर्वाद रहा तो जल्दी हो जाएगा। वो बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। जय हिंद और वंदे मातरम।